तुम्हारी कब्र खोदूंगा। इन्हें यह डर है कि बगावत होगी, अब लोग सड़कों पे उतरेंगे। ऐसे तो तड़ीपार जी पे कितने मुकदमे हैं, यूपी के सीएम के ऊपर तो अनगिनत मुकदमे हैं। क्यों भाई, जंगल राज है, कितने बंद करोगे? जेल कम पड़ जाएगी तुम्हारी, जेल में घुस के आंदोलन करूंगा। मारोगे? कितना मारोगे? किस बात का भय दिखाओगे? आपके घर आऊंगा आपके माता के सामने, दे दोगे मुझे मां बहन की गाली अपने मम्मी के सामने? इस बार ईवीएम के बदले बैलेट पेपर से वोट कर ले, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। है हिम्मत? Open challenge, right to recall का परमिशन दे दीजिए, आपके ज्यादातर सांसद जो है ना वापस चले जाएंगे। मेरे प्रिय देशवासियों, एक बात मैं आज आपको बोलूंगा, हो सकता है कि मैं अपनी दाढ़ी कटा लूं, क्योंकि मैं जहां भी जाता हूं ना मेरी गाड़ी फ्लैश कर देते हैं ये लोग रोकने के लिए। मेरे पे वार होना कोई बड़ी बात नहीं है, आप जानते हैं। पर एक बात मैं बोलूंगा, मेरी फाउंडेशन क्या है? आपकी फाउंडेशन है, Rebel Shraddhanand Pati फाउंडेशन आप लोगों के साथ है। अगर कभी कुछ हो जाता है, इस मुहिम को छोड़िएगा नहीं, मुहिम को मत छोड़िएगा। मेरे बच्चे भी छोटे हैं, उनसे मैंने वादा किया कि मैं इस मुहिम को नहीं छेड़ूंगा, छोड़ूंगा नहीं। अगर इस मुहिम को छेड़ा, देखिए एक छोटी सी बात, हम भारतीय हैं, मेरा तो सीधा सीधा एक फंडामेंटल है, अपन किसी को छेड़ेंगे नहीं, अपन को कोई छेड़ेगा तो उसे छोड़ेंगे नहीं। महाराष्ट्र में ये बात बोलते हैं। और ये जो जंगल राज है ना, कमल राज नहीं है, ये जंगल राज है। और एक बात मैं सविनय निवेदन करूंगा आप सभी से, मेरे प्रिय भारतवासियों, कि मेरे प्रिय भारतवासियों, 15 अगस्त सुबह 8:30 बजे अवश्य रहिएगा मेरे साथ। अपने जीवन का 20 मिनट, 25 मिनट, 30 मिनट मुझे दीजिएगा। बहुत सारे लोग हैं भारत के जो मेरे से जुड़े हुए हैं, जो आना चाहते हैं एक संगठन के तौर पे हम समर्पित करेंगे अपने फाउंडेशन को। Rebel Shraddhanand Pati फाउंडेशन का हम सदस्यता कार्यक्रम 15 अगस्त सुबह 8:30 बजे से शुरू करेंगे। ऑनलाइन सदस्यता होगी। आपसे 3 चीजें मांगी जाएंगी, वो मैं उसी दिन बताऊंगा, और मैं आपसे हक के साथ ये 3 चीजें लूंगा, मैं लूंगा। और मैं एक बात बोलना चाहूंगा, मेरे वीर हिंदू भाइयों, मुसलमान साथियों और अनंत बलिदान देने वाले सिख के वीर बंधुओं और भाइयों और बहनों, और सेवा भावार्थ के महान क्रिश्चियन भाइयों और साथियों, मेरे दलित साथियों, मेरे क्षत्रिय, मेरे ब्राह्मण भाइयों और बहनों, वीर जाटों, वीर गुजरों, आप एक बात का आकलन कीजिए। हम समस्त भारत एक ही जाति से हैं, हमारी कोई अलग जाति नहीं है। बनाने वाले भी यही हैं, अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ बना देते हैं। जब पॉलिटिक्स आती है तो ये पद और मंत्रालय बनाना शुरू करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी हमारे लेबर मिनिस्टर को देखा है?
क्या आपने हमारे लेबर मिनिस्टर को कभी मंच पे आते हुए देखा है? क्या उन्हें देखा है मजदूरों के बारे में कोई पैकेज देते हुए? मेरे व्यापारी भाइयों और बहनों, आपसे यह देश चलता है। मैं एक बात आपसे पूछता हूं, वक्त है आगाज का। क्या आपको लगता है एक लाख करोड़ का जो पैकेज इन्होंने डिक्लेयर किया निर्मला सीतारमन जी ने? अब देखिए, एक रवि विश्वकर्मा और और लोग हैं जो लोग comment करते हैं। मैं तो एक बात बोलूंगा, मैं कभी अभद्र आचरण का इस्तेमाल नहीं करता। कृपया comment में गलत चीजें ना लिखें। आपकी भी माताएं बहनें होंगी, आपकी भी माताएं बहनें होंगी, आप इस बात को समझे। अगर आपको मेरे से एलर्जी है तो मेरे प्रश्नों का जवाब दिलवा दीजिए। भाइयों और बहनों, इस मंच के माध्यम से मैं आज आपसे एक बात बोलता हूं, आप comment में अपने प्रश्न लिखे, मैं मोदी जी तक भेजता हूं। अगर मोदी जी ने आप लोगों का एक भी प्रश्न का उत्तर दिया, प्रत्येक प्रश्न वाले को मैं दस हजार रुपए का पुरस्कार दूंगा। आप गौर से दोबारा सुनिए, आप मेरे नीचे comment बॉक्स में क्वेश्चन लिखें मोदी जी को संबंधित करके, उन्हें रेफर करते हुए लिखें। मैं ये प्रश्न उनको भेजूंगा पीएमओ में। जिन प्रश्न का जवाब आएगा मैं उन प्रश्नों को दस हजार रुपए का पुरस्कार निजी तौर पे दूंगा। वो इसलिए कि मुझे यह देखना है कि क्या मोदी जी प्रश्नों का उत्तर देते हैं, क्योंकि अब तक तो मैंने उनको मन की बात करते हुए देखा है, दिल की बात सुनते हुए नहीं देखा। असम में जो आज हालात हैं, बाढ़ से लोग जो मर रहे हैं, उनके लोग, उनके जानवर, पशु, आज जो उनके आदिवासी कम्युनिटी, वहां के ट्राइबल लोग जिन कष्टों को सह रहे हैं, यह असम भूलेगा नहीं। लेकिन इनका फोकस आज भी दूसरे राज्यों का है, नए नए राज्यों को, जो राज्यों में कांग्रेस की सरकार है, चाहे आम आदमी पार्टी की सरकार है, चाहे तृणमूल कांग्रेस का सरकार है, उनको पलट दें और बीजेपी का बना ले। पता है किस लिए? इन्हें डर है, इन्हें यह डर है कि बगावत होगी, अब लोग सड़कों पे उतरेंगे, और लोग सड़कों पे उतरेंगे ही उतरेंगे, मैं आपको बताऊं, लेकिन पीसफुल तरीके से। अब आप देखिए, मैं तो पांच अगस्त को देखूंगा कि कोरोना का नियम कायदे कर पलटते हैं या नहीं। भाई और बहनों, डॉक्टर कफील खान की तारीख थी पंद्रह जुलाई इलाहाबाद कोर्ट में। और देखिए, चौदह और पंद्रह जुलाई को इलाहाबाद कोर्ट में सैनिटाइजेशन का ऑर्डर कर दिया जाता है, यानी कि कोर्ट हियरिंग ना हो, अगली तारीख लग जाए और डॉक्टर कफील की जमानत ना हो। मैं रिपीट करूंगा, डॉक्टर कफील खान जो बंद है जेल में, उनकी तारीख थी पंद्रह जुलाई इलाहाबाद हाई कोर्ट में, प्रयागराज, बराबर। इन्होंने चौदह जुलाई और पंद्रह जुलाई को इलाहाबाद में ऑफिशियल नोटिफिकेशन है मेरे पास, इन्होंने कोर्ट को सैनिटाइजेशन करा दिया। आप इस तरीके से किसी की जमानत रोक दोगे, उसकी भावना को रोक दोगे आप। अरे अगर उनके ऊपर कुछ आरोप है, उन्हें अपने आरोपों के खिलाफ लड़ने का मौका तो दो। कसूरवार है तो फांसी पे चढ़ा देना।
ऐसे तो तड़ीपार जी पे कितने मुकदमे, यूपी के सीएम के ऊपर तो अनगिनत मुकदमे, वो कैसे मंत्री बन जाते हैं? कुलदीप सेंगर जी पे तो इतने मुकदमे थे, आज वो जमानत पे छूटे हुए हैं। कुलदीप सेंगर जी जैसे लोगों की जमानत हो जाती है और डॉक्टर कफील खान जैसा एक त्यागी व्यक्ति, कर्तव्यनिष्ठ आदमी। देखिए, मैं किसी समुदाय का सपोर्ट नहीं करता, मैं अपने देश को सपोर्ट करता हूं, क्योंकि मेरे देश का कोई समुदाय नहीं है। मेरे देश का एक रिलीजन है, भारतीयता, Indian, and I am very proud of it, and I hardly give a damn care about what whatever other things and other people say. मुझे ना हिंदुत्व से कुछ लेना है, ना इस्लाम से लेना है, ना कुछ, मुझे मेरे देश से लेना है। मेरा देश पहले है, पहले मेरा देश आता है, बाद में कुछ आएगा। और जहां मेरा देश है वहां मेरे देशवासी है, वहां मेरे देशवासी है। पहली प्रायोरिटी मेरे देश के नागरिकों का, हर भारतीय को। आपने बड़े नाम बदले, प्रयागराज बना दिया। अरे भाई साहब, भारत का नाम बदल दो ना, इंडिया क्यों रखे हुए है? इंडिया तो हमारे देश का नाम ही नहीं है, कर दो भारत। मोदी जी कितना समय ले रहे हो? आपने सरकारी विभागों का उत्तर प्रदेश में रंग बदल दिया। अरे रंग बदलने से क्या होगा जी? काम करके देने होंगे, लोग काम मांगते हैं। आइए आसाम चलिए, चलिए आइए, लोगों का कष्ट दिखा तो आइए ना बिहार, चंपारण आइए, समस्तीपुर आइए, पटना आइए, हाजीपुर आइए, दरभंगा आइए, कहां कहां आएंगे? नेपाल बॉर्डर पर आइए, रक्स कहां, कौन सी जगह बताओ वहां आते हैं। और देखो जरा बिहारियों की क्या स्थिति हो गई है, कुछ फैसिलिटीज नहीं है ना गवर्नमेंट की ओर से है। जो भी हम जैसे लोग, आप जैसे लोग भारत में मिलके कर रहे हैं, उससे फर्क पड़ता है। एक्टिविस्टों को जेल में डाल दोगे, क्यों भाई? जंगल राज है, कितने बंद करोगे? जेल कम पड़ जाएगी तुम्हारी। जेल में घुस के आंदोलन करूंगा, मारोगे? कितना मारोगे? किस बात का भय दिखाओगे? गाड़ी का नंबर फ्लैश कर दोगे? कर लो। ये शुभेंदु कुमार पांडा लिखते हैं मेरे को अभी, भाई साहब आओ ना रोड पे, आपकी विचारधारा बदल जाएगी। जब आप देखोगे ना जमीन पे आप लोगों के, आपने तो बीजेपी का IT cell देखा है, व्हाट्सएप पे मैसेजेस देखे हैं, लोगों का दर्द आके देखो, आपको पता चल जाएगा, आपकी विचार बदल जाएगी। मेरे प्रिय देशवासियों, एक रिक्वेस्ट मैं सबसे करूंगा, आप किसी भी पार्टी को माने, लेकिन एक बार आके धरातल पे जमीनी तौर पे चीजों को देखिए तो सही। अरे प्रश्न तो उठाना चाहिए। ये राजेंद्र सरोज ये लिखते हैं कि तेरे को मिर्च क्यों लग रही है? अरे सरोज जी, मिर्च नहीं लग रही है। आप जो comment लिख रहे हो मुझे मिर्च नहीं लग रही। मैं भी हिंदुत्व और मुझे गर्व है हिंदुत्व पे, लेकिन मेरा हिंदुत्व ये नहीं सिखाता कि केवल भाषणों में हिंदुत्व हो। हिंदुत्व सेवा का परमार्थ है। हिंदुत्व का मतलब होता है सेवा भावना। आइए ना सेवा कीजिए, ऐसे comment करके क्या करना है? मैं तो निकलता हूं रोड पे, मैं तो मिलता हूं। ये देखिए सुजीत चौधरी देश का गद्दार बताते, क्यों भाई? क्यों भाई? देश के, देश के लिए ईमानदार केवल यही लोग हैं। नेताजी बीजेपी में थे क्या? नेताजी सुभाष चंद्र बोस बीजेपी के फॉलोअर थे क्या? वल्लभ भाई पटेल बीजेपी के थे क्या?
चलिए बात करते हैं। अशफाक अल्लाह खान बीजेपी के थे क्या? महात्मा गांधी बीजेपी के थे क्या? चंद्रशेखर आजाद बीजेपी के थे क्या? बटुकेश्वर दत्त बीजेपी के थे क्या? राजा राममोहन रॉय बीजेपी के थे क्या? गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर बीजेपी के थे क्या? और कितने नाम गिनाऊं? जब देखो एक मन में एक साइकोलॉजिकल डिसएडवांटेज पाल रखा अपने दिमाग में। बाबा साहब अंबेडकर बीजेपी के थे क्या? अरे भाई साहब, स्वामी विवेकानंद बीजेपी के थे क्या? अरे देश हमारा है मेरे भाई, पार्टीज तो आती जाती रहेंगी, राजनीति वाले कभी कुछ नहीं करेंगे देश के लिए। जब भी तो रेबेलियन तैयार हो रहा है। हमें नहीं मतलब है पॉलिटिक्स से, ना मुझे पॉलिटिक्स करनी है कभी। पॉलिटिक्स करना होता तो अपने नाम का आगे रेबल नहीं लिखवाता। पंद्रह अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे लाइव आऊंगा ना, जो लोग ये comment उटपटांग लिख रहे हैं गाली गलौच के, आपके घर आऊंगा आपके माता के सामने, दे दोगे मुझे मां बहन की गाली अपने मम्मी के सामने? संस्कार तो भारतीयता की है ना, मेरे संस्कार नहीं है, मैं तब भी आपके माता पिता का नमन करूंगा। अरे मेरी लड़ाई विचारों से है, मेरी लड़ाई पार्टी से नहीं है, मेरी लड़ाई केवल विचारों से है। अरे सिलेक्शन और इलेक्शन दो चीजें हैं। और चलो चैलेंज करता हूं, चलो तो यार तुम लोग इतना कुछ लिख रहे हो ना गाली गलौच, चलो चैलेंज करता हूं, कहो अपने बीजेपी के नेताओं से इस बार ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर से वोट कर ले, इस बार ईवीएम के बदले बैलेट पेपर से वोट कर ले, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। है हिम्मत? Open challenge. Right to recall का परमिशन दे दीजिए, आपके ज्यादातर सांसद जो है ना वापस चले जाएंगे। राइट टू रिकॉल दे दीजिए। आपको मतलब सीए लाना है, एनपीआर लाना है, एनआरसी लाना है, अरे राइट टू रिकॉल भी ले आइए ना, मैं मना नहीं कर रहा, राइट टू रिकॉल लेकर आ जाइए, राइट टू रिजेक्शन ले आइए कि जो नेता काम नहीं करेगा रिजेक्शन का पावर हो एक साल के अंदर। आप बताओ, अरे मुद्दों पे बात करोगे ना आप नतमस्तक हो जाओगे रेबल्स के आगे। हमने देश के बारे में सोचा है, निजी सोच नहीं है। और उसमें आप भी हैं, जो हमारे ऑपोजिशन में है वो भी हमारे प्रिय हैं, क्योंकि मैं आप लोगों को भी सम्मान करता हूं, प्यार करता हूं मैं आप लोगों से, मेरे देशवासी हैं आप लोग। लेकिन जहां गलत है वहां तो बोलेंगे भाई, जायज बात तो कही जाएगी। भाई और बहनों, एक छोटा सा प्रश्न, इस बार का इलेक्शन बैलेट पेपर से कर लीजिए ना। अगर आप ईमानदार हैं, आपकी ईमानदारी की छवि है, ईवीएम को छोड़ देते हैं इस बार, आइए ना खुले मैदान पे चौड़े में। ईमानदारी की तो हमेशा जयकार होती है, वीरता हमेशा जीतती है, बेशक वो वीर गति को प्राप्त हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता।
गाली गलौज से कुछ नहीं होगा, तुम्हारे धमकियों से रेबल डरने वाला नहीं है। दूसरी बात भाई और बहनों, राइट टू रिकॉल की परमिशन अगर मिल जाए, जो एमएलए एमपी एक साल में अपने क्षेत्र में काम नहीं करता, जैसे हेमा मालिनी जी, जैसे सनी देओल जी, जैसे हंसराज हंस जी, अपने क्षेत्र में नहीं आते ये लोग। पहले धर्मेंद्र जी थे, पता नहीं मैं अमला पगला दीवाना, यही सब होता था, अपने क्षेत्र में आते ही नहीं थे। ये मंजोय पॉल ये लिखते हैं कि हमारी बात सुन के कुत्ते भौंकते हैं। मंजोय जी आ जाइए एक बार सामने, एक बार सामने आइए, और आता हूं आपके पास, बुलाइए मुझे मेरे दोस्त। आपको पांच चीजें लिख के दे दूंगा, उसका जवाब दे दीजिएगा। पचास बार बोला है मोदी जी के खिलाफ नहीं है, बैड गवर्नेंस के खिलाफ है, समझ में नहीं आती। लेकिन आपको तो चेला बने रहना है ना जी, अंध चेले तो बने रहिए। हम में कुछ है, हम में दम है, और अपना दम तो हम दिखाएंगे, अपना दम तो हम दिखाएंगे। पहली बात, पंद्रह अगस्त का इंतजार कीजिए। आप लोग जो सोचते हो ना कि कांग्रेस का स्पीकर, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, तृणमूल पार्टी, समाजवादी पार्टी, जो जो विधायक जिस क्षेत्र के एमपी काम नहीं करता, हर एक के क्षेत्र में जाऊंगा, अपने वॉलंटियर्स रिक्रूट करेंगे हम, रेबल सदानंद पति फाउंडेशन। हमारा मतलब नहीं है सरकार से, चाहे कोई भी प्रदेश हो, कोई भी पार्टी हो, जो काम नहीं कर रहा है हम वहां जाएंगे और तब आप लोगों की आंखें खुलेगी। पर एक रिक्वेस्ट है, अपने मोहल्ले के मुसल्ले तो उठाओ, अपने गली मोहल्ले के परेशानियों को तो कहो। भाई और बहनों, पंद्रह अगस्त सुबह साढ़े आठ बजे रेबल फाउंडेशन को मैं समर्पित करूंगा राष्ट्र को। हमारी सदस्यता कार्यक्रम शुरू होगी, कृपया करके उस दिन हमारे साथ रहें, हमारे साथ जुड़ें। तीन चीजें मांगने वाला हूं पंद्रह अगस्त को, और तीनों चीजें हक के साथ आप लोगों से लूंगा। उस बीच मैं हर दो दो तीन तीन के बीच आपके बीच रहता ही हूं, मुझे सफर करना होता है। मेरा number double eight triple zero nine two seven four seven. मैं रेबल सदानंद पति, अपना personal number double eight triple zero nine two seven four seven, ये नंबर दे रहा हूं। इस पे मैं सारे कॉल नहीं उठा पाता हूं, मैं माफी चाहूंगा, क्योंकि चार लाख पांच लाख कॉल्स आ जाती हैं, फोन हैंग भी हो जाता है। लेकिन पंद्रह अगस्त के पहले हम सिस्टमेटिक तरीके से सब करेंगे। ऑनलाइन फॉर्म भी हो गया हमारी सदस्यता का, आप आइए। जब देश के हर कोने कोने जिले में हम समस्याओं को लाएंगे पीएमओ तक, तब इनका कान खड़े होंगे, तब ही आएंगे प्रशासनिक जिम्मेदारियों पे। तब तक सहयोग कीजिए, आशीर्वाद दीजिए। और मेरे प्रिय ऑपोजिशन के लोगों जो मुझे पसंद नहीं करते, एक बात मैं बोलना चाहूंगा कि मेरे से नफरत मत कीजिए। मैं बीजेपी से नफरत नहीं करता, बस मुझे केवल इतना लगता है कि जहां आप काम नहीं कर रहे वहां आपको काम करना चाहिए।
आप चुने हुए सरकार है, आपको काम करना चाहिए। NOTA and right to recall, Inderjeet Chauhan ji, ये लाना ही लाना है। और इस मंच के माध्यम से मैं एक बात बोलूंगा, राजस्थान के एक व्यक्ति है इंद्रजीत नामा, उन्होंने मेरे को ये आइडिया दिया था मोदी जी वाला कि आप comment बॉक्स से लिखिए कि अगर मोदी जी आपके प्रश्न का जवाब देते तो मैं दूंगा दस हजार। इंद्रजीत भाई आपको समर्पित, और आगे भी मेरा साथ देते रहिएगा। भाई और बहनों, आसाम की स्थिति के लिए हम लोग तैयार हो रहे हैं और हर राज्य में यही स्थिति है, हर राज्य में कहीं भी इन गवर्नेंस ने हमें छोड़ा नहीं है। साथ दीजिए, सहयोग दीजिए मेरे भाइयों। मेरा number double eight triple zero nine two seven four seven आपके लिए समर्पित। पूरा प्रयास करूंगा जितने कॉल आए उठाने का। अभी थोड़ी देर के लिए अनरीचेबल है, पहले ही बता दूं क्योंकि मैं लाइव हूं।